Hi guys, welcome back to my channel. Hope you all are doing great. So let's start with our daily Bank Nifty review video. So इस वीडियो में हम डिटेल्ड एनालिसिस करेंगे, बात करेंगे कि आज के सेशन में हमें किस तरह का price action देखने को मिला और कल के सेशन में हम किस तरह का price action एक्सपेक्ट कर रहे हैं, और साथ में डिस्कस करेंगे इंपॉर्टेंट लेवल्स जो आप कल के सेशन के लिए ध्यान में रख सकते हैं। शुरुआत करते हैं कि कल हमने वीडियो में क्या डिस्कस किया था। तो कल मैंने आपको बताया था कि कल जिस तरह की क्लोजिंग हुई है हम उसके बेसिस पे एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि या तो gap down opening होगी या फिर flat opening होगी। तो आज की ओपनिंग जो हुई थी वो करीब gap down opening हुई थी। इसे मैं आपको इंट्राडे चार्ट्स पे दिखाती हूँ ताकि आप उसे क्लियरली देख पाएँ। ठीक है, सो आप ये देख सकते हैं ये gap down opening हुई यहाँ पर। कल का क्लोज आया था 23,500 के आसपास और आज की ओपनिंग हुई थी 23,369 के आसपास। ओके, और उसके बाद आप देख सकते हैं हमने बहुत ही थोड़ी सी गिरावट देखी। रीज़न यहाँ पे एक इमीडिएट सपोर्ट था। ये लेवल मैंने कल के वीडियो में भी आपको बताया था कि ये लेवल एक इंपॉर्टेंट लेवल है, यहाँ पे इसको आप ध्यान में रख सकते हैं। जब ये लेवल टूटेगा तभी हमें एक शार्प सेल ऑफ देखने को मिलेगा। और ये लेवल हमने बहुत सिंपल तरीके से निकाला था, जैसे आप यहाँ पे देख सकते हैं। मैं आपको फिर से बता देती हूँ कि यहाँ पे स्ट्रक्चर देखें तो बैंक निफ़्टी का स्ट्रक्चर हायर हाइस का है। ओके, तो हमने यहाँ पे पिछले लो के लेवल को मार्क किया था और हमने इस तरह से ये लेवल्स यहाँ पे निकाले थे। तो इसी तरह से आप इस तरह से लेवल्स निकाल सकते हैं। ओके, सो ये लेवल्स आप देख सकते हैं, बैंक निफ़्टी ने ये लेवल होल्ड किया। ये लेवल हमारा था 23,160 के आसपास और आज का लो अगर देखें तो आज का लो है 23,212 के आसपास। तो एग्जैक्ट लेवल मैच नहीं किया बट करीब करीब उसी लेवल के आसपास है। लेकिन अगर आप स्पॉट चार्ट देखेंगे तो उसमें ये एग्जैक्ट लेवल यहाँ पे बैंक निफ़्टी ने टेस्ट किया है। ओके, सो लेवल्स निकालना उतना मुश्किल नहीं है, बस आपको ध्यान देना है कि किस तरह का स्ट्रक्चर है, कहाँ पे इंपॉर्टेंट लेवल्स हैं। ओके, और उसके बाद आप देख सकते हैं कि हमने बहुत ही शार्प रिकवरी देखी। जैसा मैंने कल के वीडियो में भी आपको एक्सप्लेन किया था कि यहाँ पर जो है स्ट्रक्चर तेज़ी का है। अगर हम डेली चार्ट की बात करें या फिर वीकली चार्ट की बात करें, सभी चार्ट्स पर जो हमारा स्ट्रक्चर है, जैसे आप देख रहे हैं कि यहाँ पे तेज़ी कितनी स्ट्रॉन्ग तेज़ी थी। और वीकली चार्ट पे भी देखें तो वीकली चार्ट पे भी दो बड़ी बड़ी कैंडल यहाँ पर बनी हुई है। तो price action अगर आप देखें तो ये ऊपर की तरफ यहाँ पर तेज़ी का है, लेकिन क्योंकि यहाँ पे डेली चार्ट पे मार्केट बहुत जल्दी इसने तेज़ी दिखाई है तो थोड़ा सा करेक्शन यहाँ पे बनता था। और यहाँ पे मैंने एक पैटर्न भी डिस्कस किया था जिसका नाम था रिकॉर्ड काउंट सेशन। सो उसके हिसाब से मार्केट साइडवेज होता है या फिर करेक्ट करता है। ओके, तो अभी अगर देखें तो अभी इसने पहला लेवल ही टेस्ट किया है, नीचे नहीं आया है, तो ये एक साइडवेज रेंज के अंदर है।
अब हम कल किस तरह का मूव एक्सपेक्ट कर रहे हैं, तो उसके लिए हम देखते हैं कि आज का price action कैसा रहा। तो कल का मूव किस तरह का रह सकता है उसके लिए आपको आज का price action स्टडी करना आना चाहिए। तो आज अगर देखें gap down opening हुई, लेकिन बहुत ही अच्छी रिकवरी हुई। आप देख सकते हैं अपने हाई के आसपास ये कैंडल क्लोज हुई है। ओके, सो ये एक बहुत अच्छी बुलिश कैंडल है। सो ये चार कैंडल स्टिक आप जो देख रहे हैं, ये चारों कैंडल स्टिक को अगर हम मिला दें तो एक पैटर्न बनता है जिसे कहते हैं mat hold pattern. I do not remember कि मैंने शायद इसके ऊपर वीडियो बनाया है या नहीं बनाया है। अगर नहीं बनाया है तो मैं इस पैटर्न के ऊपर एक डिटेल्ड वीडियो ज़रूर बनाऊंगी। ओके, सो यहाँ पर ये देखिए, ये कैंडल स्टिक पैटर्न में बेसिकली पांच कैंडल्स होती हैं, बट अगर यहाँ पे देखें तो यहाँ पे केवल चार कैंडल्स है। यूजुअली एक बड़ी वाइट कैंडल होती है, तीन यहाँ पे ब्लैक कैंडल्स होती हैं, उसके बाद दोबारा से एक बिग कैंडल होती है। ओके, सो ये कैंडल स्टिक, लेकिन यहाँ पे दो कैंडल्स हैं, that's okay, because ये क्या होता है कि हमने तेज़ी देखी, वो तेज़ी एक तरह से रिट्रेसमेंट वहाँ पे हमने देखा, उसके बाद रिट्रेसमेंट जैसे ही कंप्लीट हुआ फिर से एक बाइंग आ गई। That means जो तेज़ी का मोमेंटम था, ये एक तरह से इसे कहते हैं कंटिन्यूशन पैटर्न। ओके, सो ये जो पैटर्न है ये बेसिकली बताता है कि जो तेज़ी हम देख रहे हैं ये आगे भी कंटिन्यू हो सकती है। अब कल के सेशन के लिए हमें क्या करना चाहिए? कल जैसे मैंने आपको बताया था कि यहाँ पे कल की जो कैंडल है, यहाँ पे कल के वीडियो में मैंने आपको एक्सप्लेन किया था कि कल के सेशन की जो कैंडल है उसका हाई एक रेसिस्टेंस का काम कर सकता है। तो आज देखिए उस कैंडल के ऊपर हम जाके क्लोज हुए हैं, that means ये रेसिस्टेंस लेवल यहाँ पर क्रॉस हो चुका है। ओके, सो अब नेक्स्ट रेसिस्टेंस जो आता है वो आता है यहाँ पे करीब पच्चीस हज़ार के आसपास, और अभी जो मार्केट है करीब तेईस हज़ार नौ सौ चालीस के आसपास है। ओके, सो अब हमारे पास यहाँ पे ऊपर का लेवल हमें मिल चुका है रेसिस्टेंस। अब हमें आइडेंटिफाई करना है कि इम्पॉर्टेंट सपोर्ट कहाँ हो सकता है। ओके, सो ये लेवल जैसे आप देख रहे हैं कि आज के सेशन में बहुत ही आसानी से निकाल लिया, तो I am not expecting कि ये जो लेवल है एक बहुत अच्छा सपोर्ट का काम करेगा कल के सेशन में। उसके लिए आप ये देख रहे हैं कल की कैंडल का जो लो है। ओके, सो ये एक लेवल है जो काफ़ी अच्छा सपोर्ट का काम कर सकता है। आप आप यहाँ पे कहेंगे कि ये लेवल यहाँ पे 500 पॉइंट दूर है, पर जब इस तरह के पैटर्न बनते हैं तो वॉलेटिलिटी थोड़ी ज़्यादा रहती है। तो ये लेवल ऐसा है, मैं एक्सपेक्ट कर रही हूँ कि इसके नीचे बैंक निफ़्टी कल के सेशन में नहीं जाएगा और कल हम एक अच्छी एक्सपायरी भी देख सकते हैं। सो ये लेवल्स आप ध्यान में रख सकते हैं कल के सेशन के लिए। अगर ये लेवल सस्टेन होता है, अगर हमें कल कोई करेक्शन भी दिखता है, वैसे जो कल चार्ट्स के हिसाब से ओपनिंग लग रही है, कल या तो gap up opening होगी या फिर flat opening होगी। चांसेस ज़्यादा हैं कि कल के सेशन में हमें एक gap up opening देखने को मिले। ओके, तो gap up opening अगर देखने को मिलती है तो उस केस में फिर आप इसके हाई को ऐसा सपोर्ट मान के चल सकते हैं, उसके नीचे आप अपने स्टॉप प्लेस कर सकते हैं।
सो, इस तरह से आपको लेवल्स थोड़े एडजस्ट करने पड़ते हैं जब ओपनिंग अलग अलग होती है। अगर flat ओपनिंग होती है तो I will consider this level, but अगर gap up opening होती है तो मैं यहाँ पर ये लेवल कंसीडर करूँगी। तो हर ट्रेडर का तरीका अलग अलग होता है। आपको लेवल्स आइडेंटिफाई करने आने चाहिए कि किस सिनेरियो में कौन सा लेवल अच्छे से काम करेगा। ओके, सो अगर gap up opening होती है तो ये लेवल हमारे लिए कल हमें ध्यान रखना है, और अगर एक तरह से अगर flat ओपनिंग होती है तो उस केस में जो कल की कैंडल है उसके लो के पास हम ये लेवल को ध्यान में रख सकते हैं। लेवल आता है 23450 के आसपास। ओके, सो चार्ट का स्ट्रक्चर आज फिर से अच्छा हो चुका है। ओके, सो अगर कल थोड़ी बहुत भी अगर हमें गिरावट देखने को मिलती है या आप जो कह सकते हैं रिट्रेसमेंट, क्योंकि एक बहुत बड़ी बुल कैंडल है, सो एक अच्छा खासा हम तेज़ी का मूव देख सकते हैं जो 25,000, और इनफैक्ट अगर देखें तो ये 25,000 बहुत एक मेजर रेसिस्टेंस नहीं है, ये भी आसानी से क्रॉस हो सकता है। तो नेक्स्ट लेवल जो आता है हमारे पास जो एक अच्छा रेसिस्टेंस हो सकता है वो करीब 26,000 के आसपास आता है। ओके, सो ये दोनों लेवल्स आप ध्यान में रख सकते हैं। आपके पास support levels हैं, रेसिस्टेंस लेवल हैं। ओके, सो आई होप ये वीडियो आपको पसंद आया हो। अगर आपकी कोई भी क्वेश्चंस हैं, क्वेरीज हैं तो कमेंट सेक्शन में लिखकर मुझसे पूछ सकते हैं। मैं आपसे फिर मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में। और आपने इस वीडियो से क्या सीखा आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिखकर बता सकते हैं। और वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक और शेयर करना ना भूलें। मैं आपसे फिर मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, have a happy learning.